Hello students, how are you? I hope you are enjoying your good health. I am Naveen. Welcome to my YouTube channel Basic Maths on Tips. और देखिए इस वीडियो में हम सीखेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को निकालना अपने फिंगर की हेल्प से। देखिए किस तरह से निकाल सकते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर ये दो हैंड बनाए हैं, एक लेफ्ट हैंड है एक राइट हैंड है। तो जो लेफ्ट हैंड है वो साइन के लिए यूज़ करूंगा मैं और राइट हैंड कॉस के लिए, जैसा कि मैंने लिख दिया है यहाँ पर। तो सबसे पहले हमने क्या करना है कि हमारा जो फर्स्ट स्टेप होगा हमने यहाँ से शुरू करना है। तो सबसे पहले जो हमारा ये थंब है, इस थंब पर हम लिखेंगे ज़ीरो, फिर यहाँ थर्टी या फोर्टी फाइव, सिक्सटी और नाइन्टी। देखिए इस तरह से मैं लिख लेता हूँ यहाँ पर कि ये ज़ीरो डिग्री रहेगा, ये थर्टी डिग्री, ये फोर्टी फाइव डिग्री, ये सिक्सटी डिग्री और ये नाइन्टी डिग्री। उसी तरीके से आप यहाँ पे लिखेंगे, इसी तरह से यहाँ ज़ीरो डिग्री होगा ये, और ये हमारा थर्टी डिग्री, ये हमारा फोर्टी फाइव डिग्री और ये सिक्सटी डिग्री और यहाँ पर नाइन्टी डिग्री। अब देखिए उसके बाद क्या करना है हमें, फर्स्ट स्टेप हमने इस तरह से लिख लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे जो फिंगर्स हैं इस पे काउंटिंग लिखनी है, या थंब से शुरू करेंगे जीरो से। तो थंब को हम जीरो देंगे, फिर उसके बाद वन, यहाँ टू, यहाँ थ्री, यहाँ फोर। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो हमने लिख लिया है, राइट हैंड साइड में हमें क्या करना है, हमें यहाँ से शुरू करना है, यहाँ से हमें जीरो स्टार्ट करनी होगी अपनी। तो यहाँ पर zero, one, two, three and four, ये हो गए हमारे दो स्टेप। और तीसरे स्टेप में हमें क्या करना है, ये जो भी हमने काउंटिंग लिखी है उस पर हमें रूट चढ़ाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम रूट चढ़ा लेते हैं कि यहाँ पे जीरो पे रूट चढ़ाया, यहाँ पर वन पर, यहाँ पर टू पर, यहाँ थ्री, यहाँ फोर। इसी तरीके से हमें यहाँ भी करना है राइट हैंड साइड के लिए कि यहाँ पर रूट चढ़ेगा जीरो पे, वन पे, टू पे, थ्री पर और फोर पर। यहाँ हमारे तीन स्टेप जो है वो कंप्लीट हो जाते हैं। और फोर्थ स्टेप क्या है कि ये जो हमने रूट चढ़ाए हैं उसके बाद इसके अपॉन में हमें टू करना होगा। तो मैं यहाँ सबके अपॉन में टू कर देता हूँ, यहाँ पर अपॉन टू, यहाँ अपॉन टू, यहाँ भी अपॉन टू, इस तरह से सब में। इसी तरह से यहाँ भी करूँगा मैं। तो यहाँ पर मैंने सब में अपॉन टू कर दिया है। अब यहाँ पर देखें, देखिए यहाँ पर है साइन, साइन जो है साइन जीरो डिग्री, ये आया है हमारा रूट जीरो अपॉन टू के। तो रूट जीरो जो है वो किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा। तो जीरो अपॉन टू किसके इक्वल होगा, जीरो के, यानी कि साइन जीरो जो है वो जीरो के इक्वल होगा। उसी तरह से अगर हम यहाँ कैलकुलेट करें साइन थर्टी को, तो साइन थर्टी में देखिए हमारे पास है रूट वन अपॉन में टू। तो रूट वन अगर हम वन का रूट निकालते हैं तो वन ही रहेगा, तो यानी कि वन बाय टू जो है वो साइन थर्टी की वैल्यू हो जाती है। और उसके बाद उसके बाद आता है हमारा साइन फोर्टी फाइव डिग्री। तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री जो है वो मेरे पास यहाँ आ रहा है रूट टू अपॉन में टू। तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो यहाँ हो जाता है रूट टू ऐसे ही रहने देते हैं और टू को हम लिख सकते हैं root two into root two. तो एक रूट टू से ये एक रूट टू कट जाएगा, तो यहाँ बचेगा वन अपॉन में रूट टू, जो कि साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू होगी। उसके बाद आता है साइन सिक्सटी। तो साइन सिक्सटी में देखिए हमारे पास ये है रूट थ्री अपॉन में टू, इसको तो हम सॉल्व नहीं कर सकते हैं, वो तो ठीक है वैल्यू। उसके बाद आता है हमारे पास साइन नाइन्टी। तो साइन नाइन्टी में अगर हम देखें तो हमारे पास है रूट फोर अपॉन में टू। तो रूट फोर का मतलब हो जाता है टू और टू अपॉन टू यानी कि वन, यानी कि साइन नाइन्टी जो है होगा वो वन के इक्वल होगा। अब हम राइट हैंड पर चलते हैं जिसमें कि कॉस की वैल्यू निकालनी होगी हमें। तो यहाँ कॉस नाइन्टी अगर हम देखें तो कॉस नाइन्टी हमारा क्या है, रूट जीरो अपॉन में टू, यानी कि ये होगा जीरो अपॉन में टू। तो इसको हम क्या बोलेंगे कि ये होगा जीरो के इक्वल। अब इधर देखें तो साइन यहाँ कॉस सिक्सटी है, सॉरी कॉस सिक्सटी जो है वो किसके इक्वल है यहाँ पर, ये है रूट वन अपॉन में टू, यानी कि रूट वन का जो रूट होता है वो वन होता है, तो वन बाय टू हो गई कॉस सिक्सटी। अब हमारे पास आता है कॉस फोर्टी फाइव। तो कॉस फोर्टी फाइव डिग्री जो है वो यहाँ पर है रूट टू अपॉन में टू। उसी तरह से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ टू को लिखेंगे root two into root two, root two से रूट टू कैंसिल हो गया तो वन अपॉन में रूट टू जो है वो कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू है। उसके बाद आता है हमारा कॉस थर्टी। तो यहाँ कॉस थर्टी जो है वो है रूट थ्री बाय टू, ये तो सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है हमारे को। उसके बाद आता है कॉस जीरो डिग्री, ये है रूट फोर बाय टू। तो रूट फोर जो है वो टू के इक्वल होता है, तो टू अपॉन टू यानी कि वन, तो कॉस जीरो जो है वो वन के इक्वल होगा। तो इस तरह से आपने साइन और कॉस के जो है सारे रेशियोज जो है जान लिए। आशा करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर। तब तक आप प्रैक्टिस कीजिए और इम्प्रूव कीजिए अपनी maths. Good bye.